तो hey guys welcome to Pokemon Ash Grey version मैं अमृत मिश्रा और आज हम खेलेंगे Pokemon Ash Grey version का पार्ट ट्वेंटी तो गाइस पिछले एपिसोड में हम ग्रैंड पिक्स जीत गए थे और आज के एपिसोड में हम आगे बढ़ेंगे। तो गाइस सॉरी कल वीडियो नहीं आ पाई थी, कल मेरा कुछ ज़्यादा ही पढ़ाई था, पर आज ईद के लिए मेरी छुट्टी है। आज ईद उल अधा है तो आज मेरी छुट्टी है। तो आज मैं आराम से वीडियो अपलोड कर सकता हूँ। कल थोड़ा ज़्यादा पढ़ाई थी मेरी तो मैं कल कर नहीं पाया था। इसके लिए सॉरी गाइस तो हम आगे बढ़ते हैं। ये एकदम से इतना अंधेरा क्यों हो गया? I am sorry but I can't heal your Pokemon the power's gone out all over the city if someone does uh, get done well I don't want to make about what will happen to the Pokemon here. Maybe if you went to the power plant you could find out what happened to the तो गाइस इस सिटी में दो तीन दिनों की इलेक्ट्रिसिटी नहीं आ रही है और हमें उसका रीजन फाइंड करना होगा। काहे को इलेक्ट्रिसिटी नहीं आ रही, ये क्या है? पावर प्लांट तो गाइस यही पावर प्लानेट से इलेक्ट्रिसिटी आती है तो यहीं पे चल के देखते हैं। तो गाइस अभी मैं बैग में देखता हूँ मेरे पास सब बराबर है कि नहीं। हाँ गाइस मेरे पास सब कुछ बराबर है। तो गाइस अगर आपने अभी तक चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया किया तो कर देना। और उसे नीचे वाला बटन ब्लू हो जाना चाहिए गाइस और सब्सक्राइब का बटन रेड से ब्लैक हो जाना चाहिए। तो अभी यहाँ चलते हैं। रिपिल लगा लेता हूँ क्योंकि ऐसी जगह में पोकेमॉन होते हैं। रिपिल नहीं है क्या मेरे पास? मुझे ख़रीदने जाना होगा। रिपिल इज़ वेरी इंपॉर्टेंट है, पर बहुत कम है। यार मुझे, मैं भी ना, मुझे रिपिल ख़रीद लेनी चाहिए थी। Ash found one hyper potion बहुत ज़्यादा ओपी। तो गाइस अभी हम आगे बढ़ते जाते हैं। ये कौन सी जगह है? या ये रास्ता नहीं है गाइस, यहाँ पे ब्लॉकेज होता है। यार हम कहाँ से जाए? ये तो ब्लॉकेज वाली एरिया है। इधर से शायद घूम के जाना पड़ेगा, फिर से बैग में जाना पड़ेगा। और ये एक और बार ले लेते हैं हम। पोशन नहीं चाहिए रे, रिपिल चाहिए। तो हमने रिपिल ले ली। यहाँ चलते हैं, यहाँ से ही मुड़ के रास्ता होगा। यहाँ से भी रास्ता नहीं है गाइस। और मेरे रिपिल भी ख़त्म होने वाले हैं यार, क्या करूँ, मुझे लेना चाहिए था। कोई बात नहीं गाइस, हम बिना रिपिल के मुश्किल से तो आगे बढ़ ही जाएंगे। यहाँ से गाइस एक रास्ता है शायद, या ये भी ब्लॉक हो जाता है। लो गाइस रिपिल ख़त्म जस्ट हुआ और एक पोकेमॉन हाजिर, ग्राइमर।
अजीब दिखता है ये पोकेमोन, भूत जैसा दिखता है एकदम आ करके। तो अभी एक और लास्ट रिपिल हमारा लगा लेते हैं हम। तो ये हमारा लास्ट रिपिल है और अभी हम आगे बढ़ते हैं। ये रास्ता नहीं है, ओ तो यहाँ से रास्ता है। कितना लंबा रास्ता है। हाँ फाइनली हम पहुँच गए। इधर क्या हो रहा है? इधर कोई है। The the reason the power gone out because of this giant smelly sludge Pokemon is clogging this way sea water intake. ओ तो ये सब वाटर गंदा कर रहा है और इसलिए इलेक्ट्रिसिटी जनरेट नहीं हो पा रही है। इलेक्ट्रिसिटी भी तो वाटर के हेल्प से जनरेट होती है ना। एक here it comes now, do something. यार ये तो, ये तो मेरे पीछे खड़ा हो गया। छी कितनी बदबू आ रही है इससे। तो अभी हम इससे बैटल करेंगे। इसका नाम है मक। मक क्या मग? मग। तो हम मग को देते हैं एक थंडरबोल्ट। मुझे इसे पकड़ना है गाइस, क्योंकि ऐश ने भी I think मग को पकड़ा था, तो मैं भी पकड़ ही लेता हूँ। स्लज, ओ my God, इसके पास तो बहुत खतरनाक खतरनाक अटैक है। अभी मैं सेव करके देखता हूँ, अगर ये क्विक अटैक में फेंट हो गया तो मैं वापस इस टाइम में आ जाऊँगा। गाइस नहीं यार, हम क्विक अटैक नहीं कर सकते, थंडर शॉक कर सकते हैं या इससे भी फेंट हो जाएगा। नहीं गाइस, अभी हमें कुछ और करना होगा। तो पोकेमॉन में स्विच कर देता हूँ, अपने लो लेवल, सबसे लोएस्ट लेवल पोकेमॉन को लेता हूँ, जो है स्क्वाटल। अब इसको इधर कर देता हूँ, डिसेबल। हाँ मैंने तो कोई अटैक यूज़ ही नहीं किया। तो अभी मैं एक बार सेव करके टैकल करता हूँ। टैकल से फेंट तो नहीं होगा ना ये? नहीं हुआ गाइस। स्लज पर इसको अटैक बहुत भारी पड़ेगा यार। सॉरी स्क्वाटल। अभी मैं एक और बार सेव कर लेता हूँ, क्योंकि मग मुझे कोई सीधा साधा पोकेमॉन नहीं लगता, बहुत बड़ा जेली पोकेमॉन है। इसको पकड़ने के लिए थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी। प्लीज़ आजा मग, मग आजा, मग आजा, मेरे पोकेबॉल में आजा मग। यस! तो गाइस फाइनली हमने मग को पकड़ लिया और ये बहुत खुशी की बात है। तो गाइस मग को पकड़ने के लिए एक like. Muk data was added to Pokedex. हाँ मग इवॉल्व होके कॉफिंग बनता है, मुझे तो नहीं पता था। Give a nickname to Muk, no. Guys मेरी हर वीडियो में आवाज़ थोड़ी बदली बदली सी रखती है, क्योंकि अभी मैं सुबह सुबह वीडियो बना रहा हूँ, मतलब नौ बजे, तो इसीलिए मैं अभी सो जस्ट सात बजे सो के ब्रेकफास्ट कर रहा हूँ, तो इसलिए मेरी वॉइस थोड़ी चेंज लग रही होगी। You did it. Now that's the Muk gone, the power working again. As our thanks, as receive a magnet from power plant worker. ओ तो हमें एक मैग्नेट मिला guys. Thanks for getting rid of this Muk. तो गाइस इस सिटी में फिर से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी I think. हाँ गाइस यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी आ गई है। अब मैं पोकेमॉन हील भी कर दूंगा। जल्दी चलो।
तो हमने मग की प्रॉब्लम सॉल्व कर दी। Welcome to Pokemon center, would you like to heal your Pokemon? Yes I will of course heal my Pokemon. Guys मैंने कभी इससे बात नहीं की, इसके बगल में जो पोकेमॉन ये बात करता है कि नहीं करता? चैंसी चैंसी चैंसी, हाँ ये भी बात करता है, मुझे लगा ये सिर्फ ऐसे ही खड़ा है। तो गाइस ये कौन से सिटी में आए थे अभी? Green grey city, green day city. तो अब हम यहाँ से जाने वाले हैं और ये इतनी सारी ट्रक क्यों खड़ी है इधर? लगता है कुछ कंस्ट्रक्शन हो रहा है। I just can't take it any more, they I just can't take it any more. The Digletts, they are destroying everything. ये क्या है? ओ तो ये डिगलेट्स इसका शायद कुछ डिस्ट्रॉय करे। Diglett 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 Diglett. Thanks thank to them we can finish building our dam. पर किसी पोकेमोन को अपने बिल्डिंग के लिए मारना थोड़ी ना ज़रूरी है। जैसे वो वाला आपको गाइस वो पार्ट थर्टीन याद है, पार्ट सिक्सटीन, जिसमें टेंड्रिकूल को ये मारने की कोशिश कर रहे थे, अब Diglett आ गए। ओ so you are Pokemon trainer, then please if you pass the Diglett cave help us by defeating many Diglett as you can. ओ तो अभी ये बोल रहे हैं कि Diglett केव से जाओ तो जितने Diglett हो सके उनको हराओ। ठीक है गाइस हम ट्राई करेंगे। तो अब ये नंबर वन ट्रेनर, इसके लिए मैं कौन सा पोकेमोन लगाऊं? तो बल्बासौर को आगे ले आता हूँ, नहीं चार्मेंडर को लाता हूँ। तो गाइस चार्मेंडर, चार्मेंडर लगा लेगा। तो गाइस अभी आगे बढ़ते हैं। तो ये पहला ट्रेनर, इसे बैटल कर देते हैं। इसके पास कितने पोकेमोन हैं? दो पोकेमोन। पिकाचू, तो ये पिकाचू सेंड कर रहा है। चार्मेंडर फ्लेम थ्रोअर। गाइस मैं अपने चार्मेंडर को लेवल थर्टी सिक्स पे इवॉल्व कर दूंगा और लेवल फोर्टी पे जिसको चारिजार्ड बना दूंगा। तो अभी five twenty six H P grow हुआ। क्लिफेरी से भी तुम ही संभाल लो। फायर स्पिन करो, फायर स्पिन। बच गया क्लिफेरी, पर वो वॉर्टेक्स में फंस गया। दी क्लिफेरी यूज एनकोर। अच्छा ये मेरा ध्यान भटका रहा है। ओ अच्छा, मतलब मैं और कोई अटैक यूज़ ही नहीं कर सकता। पाँच छः बार मुझे सिर्फ यही अटैक यूज़ करना पड़ेगा। कोई नहीं, अच्छा मैंने एक ताकतवर अटैक सिलेक्ट किया था, उसको मैं बार बार करूँ तो कोई दिक्कत नहीं है। गाइज ये मुझे लगता है एक, देखते गाइज इसके पास कौन कौन से पोकेमॉन है। तब तक मैं अपने इसको पोशन दे देता हूँ। पोशन पोशन नहीं, ज़रूरत नहीं है पोशन की, हमारी ज़्यादा हेल्थ नहीं गई। क्यों? उससे पाँच ही तो हेल्थ गई। Be very be be very very क्या बोला मुझे कुछ समझ में नहीं आया। तो इसके साथ भी बैटल कर लेते हैं। Pokemon Mark would like to battle. यार, इसके पास राइडॉन है, मुझे पहले होता पता होता तो मैं बल्बासौर को ले आता यार। जाओ बल्बासौर। स्कैरी फेस। अच्छा मुझे डराने की कोशिश कर रहे हो, मेरा बल्बासौर किसी से नहीं डरता। बल्बासौर यूज़ करो रेजर लीफ। अरे ये तो चीटिंग है यार, दो बार हमला कर रहा है। ओ भाई साहब, ख़त्म ही होने वाला था जस्ट। अभी बस इसको एक वाइन व्हिप से ख़त्म कर देते हैं। Stomp, oh my god, Bulbasaur survive. हॉश बल्बासौर, अरे भाई वो तो फ्लिंच हो गया। जल्दी से मुझे यूज़ करना होगा अपना सुपर पोशन। गाइस यार मुझे पहले से ही बल्बासौर लेके रखना चाहिए था, क्योंकि वो डबल डबल अटैक करता है। रॉक ब्लास्ट, इसके बाद बहुत खतरनाक अटैक है, पर रॉक ब्लास्ट मेरा कुछ नहीं कर सकता, मैं ग्रास टाइप पोकेमॉन हूँ। अब तो फ्लिंच से निकल जा भाई, तो चीटिंग है, कितनी बार अटैक करेगा रे तू, मुझे भी अटैक करने दे भाई साहब। ओ भाई मेरी तो इसने पसीने छुड़ा दिए। तो गाइस फाइनली इसका राइड डाउन खत्म हो गया। ये होती है असली बैटल गाइस। जो लोग ये पोकेमॉन बैटल सिर्फ दो तीन मिनट में ख़त्म कर देते हैं उनका क्या मज़ा। मैं तो इतनी देर लेके लड़ता हूँ। चार्मेंडर लेवल थर्टी फोर का हो गया। ये होती है असली बैटल। वो सब तो क्योंकि मैंने अपने पोकेमॉन को ज़्यादा इवॉल्व नहीं किया, जितना इवॉल्व करना चाहिए उतना किया है। ओवर ओवर लेवल नहीं किया उनको। मतलब जो लोग अभी से चालीस पचास कर देते हैं क्या मज़ा आएगा ऐसा। हमें तो सारे बैटल से एवरेज में खेलने चाहिए ना, तो ही तो मज़ा आता है गेम का। अभी थंडरबोल्ट करो, ख़त्म करो इसको एक ही बार में यार। अच्छा हुआ पैरालाइज तो हो गया, डिफेंस कल से कुछ नहीं होगा। यार मेरा पीकाचू, ये मुझे स्लैम अटैक चाहिए ही नहीं था, बार बार मिस होता है। यार उसने मेरा लाइट बॉल निकाल दिया। ओ my God, अब तो मुझे जीतना ही पड़ेगा। मेरा थंडर बॉल ज़्यादा काम नहीं करेगा यार, मुझे अपना लाइट बॉल वापस चाहिए। कहाँ फेंक दिया इसने मेरा लाइट बॉल।
गाइस मुझे इवॉल्व नहीं करना, मेरा लाइट बॉल मेरे पास ही है ना। पोकेमोन में जाओ, पिकाचू। भाई होल्ड करने को कुछ दिया नहीं क्या? चलो भाई मेरा लाइट बॉल है उसके पास। मुझे लगा लाइट बॉल फेंक दिया उसने कहीं पे। अब ये लास्ट ट्रेनर है गाइस, और इसकी शक्ल देख के लगता है ये एक रॉक टाइप ट्रेनर है। तो रॉक टाइप ट्रेनर के लिए हमें क्या करना होगा अभी? फिलहाल स्क्वाटल को रख देता हूँ आगे और इसे जल्दी जल्दी मैच कर लेते हैं। तो गाइस हमने इसको हरा दिया। और ये क्या है? और मैं तो डायरेक्ट पानी में एंट्री मार दिया। The spring is too smooth Ash Pokemon were healed. Oh guys मुझे पोकेमोन सेंटर की ज़रूरत नहीं है, इस मतलब हॉट स्प्रिंग में मेरे पोकेमोन ठीक हो जाते हैं। हॉट स्प्रिंग बाथ। तो अभी ये Diglett केव है गाइस, हमें इधर जितने हो सके उतने डिगलेट्स हराने हैं। तो गाइस आज से भी यही Diglett केव तक खेलूँगा मैं, इससे Diglett केव के बाद मैं अगले एपिसोड में खेलूँगा। तो अभी मैं बल्बासौर का आगे रखता हूँ क्योंकि बल्बासौर और स्क्वाटल यहाँ पे ज़्यादा काम आएंगे। कोई Diglett मिल ही नहीं रहा। चलो पहला Diglett हमें मिल चुका है। तो अब ये पहले ही अटैक में हार गया Diglett. अब ये दूसरा Diglett आया, इसको भी हरा देते हैं हम वाइन विप से। यार इसने तो डिग अटैक कर दिया, अब तो जल्दी जल्दी बैटल करना पड़ेगा। वैसे काम करता हूँ मैं इन सारे डिगलेट्स को हरा के आपको केव के बाहर मिलता हूँ। नहीं गाइस, नहीं तो आपको केव का रास्ता पता नहीं चलेगा, मैं पूरा रास्ता दिखा के चलूँगा और इनको जल्दी जल्दी हराऊंगा। ये एक और Diglett आ गया। तो गाइस एक और Diglett हमने हरा दिया। ये एक और Diglett.
कब निकलेंगे केव से बाहर? तो गाइस इस बार तो कोई और ही पोकेमोन आया था, लगता है Diglett का इवॉल्व वाला आया था। तो गाइस अब हम Diglett केव से बाहर आ चुके हैं। तो गाइस आज के एपिसोड के लिए इतना ही गाइस। आज हमने Diglett को हराया और बहुत सारे डिगलेट्स और हमने muk को भी पकड़ा। तो गाइस आई होप आपको पार्ट ट्वेंटी अच्छा लगा होगा, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में पार्ट ट्वेंटी वन में। तब तक के लिए बाय और टू बी कंटिन्यूड। और गाइस हमेशा की तरह आउटरो स्किप मत करना।